तो ये देखो ये प्यारे बच्चों, इस वाले अगर क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या जा रहा है, एक अपने पास सोलेनाइड है, तो चलो एक सोलेनाइड बना लेते हैं। लेट अस कंसीडर यहाँ से एक सोलेनाइड है ऐसे कुछ, ठीक ना, थोड़ा सा मैंने ठीक बना लिया सोलेनाइड। तो ऐसे एक सोलेनाइड है और इस सोलेनाइड में जो यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, बैटरी से कनेक्ट करोगे प्लस माइनस, तो यहाँ से बैटरी से कनेक्ट करोगे, एसी सोर्स कनेक्ट किया है यहाँ पे, तो इस पूरे सोलेनाइड में जो नंबर ऑफ टर्न्स है यहाँ से लेके यहाँ तक कैपिटल एन जो है वो वन थाउजेंड टर्न यहाँ दिया हुआ है। व्हेन करंट यहाँ से फ्लो होता है इस सोलेनाइड में करंट आई फ्लो फोर एम्पियर, तो करंट जो है वो फोर एम्पियर यहाँ से फ्लो होता है। मैग्नेटिक फील्ड्स ईच टर्न, हर एक टर्न, देखो एक टर्न, एक टर्न की बात करो, इसकी बात करो, एक टर्न की बात करो तो एक टर्न से मैग्नेटिक, अ, अ, फ्लक्स जो लिंक है, फ्लक्स लिंक है दैट इज़, अ, अ, फोर, यहाँ से फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री वेव वेबर यहाँ से एक टर्न से यहाँ से लिंक है, एक टर्न सिंगल टर्न, ठीक ना। मैं इस सिंगल टर्न को आपको रेड से बना देता हूँ, आपको ज़्यादा फील आएगा ये वाला सिंगल टर्न। तो इसमें तो ऐसे एक हज़ार टर्न है ना भाई। कहता है self inductance of the solenoid, किसी भी चीज़ का आ, सेल्फ इंडक्टेंस निकालने का सिंपल सा तरीका है, किसी भी कॉयल का सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है ना, flux associated with that coil और करंट फ्लो में मल्टीप्लाई डिवाइड कर दोगे तो उस कॉयल का एल निकल जाएगा, ठीक है ना। अब जो फ्लक्स है उस पूरे कॉयल का, तो टोटल, टोटल फ्लक्स, तो टोटल फ्लक्स, अ, जो है एक flux through the one coil और multiplied by number of turns और यहाँ से करंट आई, तो टोटल फ्लक्स थ्रू द एक को-, अ, सोलेनाइड का आ जाएगा। तो एक कॉयल का ये जो फाई है, this is flux of one coil, तो flux one coil that is यहाँ से B A, flux one coil यहाँ से देखोगे, यहाँ से बी ए नहीं, वैल्यू तो दिया हुआ है ना, फोर इंटू टेन की पावर यहाँ से माइनस थ्री और यहाँ से वन थाउजेंड और यहाँ से करंट फ्लो हो रहा फोर एम्पियर, ठीक है। तो यहाँ से फोर ये फोर ख़त्म हो गया और यहाँ से तुम देखोगे तो पॉइंट माइनस वन, ठीक है ना, पॉइंट, एक मिनट, यहाँ से माइनस थ्री था ना और ये हंड्रेड नहीं थाउजेंड टर्न था बच्चों, तो थाउजेंड टर्न था तो ये ख़त्म हो गया, तो यहाँ से वन हेनरी जो है वो एल बचेगा, दैट इज यहाँ से बी ऑप्शन सही है। Thank you.